टोयोटा इनोवा का न्यू जनेरेशन मॉडल फाइनली आज इंडोनेशिया में रिवील हो गया है अन्वील हो गया है वहांकी प्रैसेज आ गई है बहुत सारी डीटेल्स आ गई है भारत में इसका अन्वील चारवाज दिन बाद होगा 25 नवंबर को होगा बट हम उस इवेंट को अटेंड नहीं कर पाएंगे क्योंकि टोयोटा नहीं चाता है हम अटेंड करें बट क्योंकि डीटेल्स आ गई है तो मैं आपको सारी डीटेल् अटेंगी उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा नमाश्कार कमागनी दिवियों सजनो वानिमेश विकास योगी यो वचिंगाइस इस तूडियो एंगेज अविधिन तोयोटा इनोवा हाइक्रोस So the first thing is first, the new platform. That's right, जो अभी तक जितनी भी इनोवा जमने देखी है, वो body on frame platform पे देखी है जो कि usually हम trucks से या SUV से सो सुरीट करते हैं वही platform use होता है, जो कि Fortuner में भी आपको मिलता है Fortuner और Innova का जो current generation है, platform same है, बट पहली बार Innova monocoque construction पे जा रही है Monocoque construction मतलब जो भी urban SUVs, hatchbacks, sedans जो है, वो सारी की सारी monocoque construction पे बनी होती है तो वो अली chassis पे ये बनेगी, इसकी वज़े से जो overall look है गाड़ी का वो भी change हो जाएगा, जो stance है गाड़ी का वो भी change हो जाएगा, ये बहुत जादा SUV जैसे इसे project कर रहे हैं, जितने भी teasers भारत में निकाले हैं, उसमें बोला है कि इनोंने कि ये SUV जैसी लगती है पर actually ये crossover जादा लगती है, crossover MP भी आप इसे बोल सकते हो, गाड़ी की जो लंबाई है, 4755 mm होने वाली है, पहले से बड़ी है, in fact wheelbase के अगर आब बात करोगे, 2850 या 2855 mm के असपास होगी, तो 100 mm जादा बड़ा wheelbase है, that means अंदर जो space है, वो भी आपको जादा मिलने वाला है Ground clearance जो है गाड़ी का, वो more or less same रहने वाला है, जो existing Innova है, और क्योंकि monocoque construction है, तो पहली बार ये भी देखने को मिलेगा हमें, कि front wheel drive Innova होने वाली है, rear wheel drive जो अभी मिलती है, वो नहीं आपको मिलेगी, number two, जो चीज पहली बार हमें देखने को मिलेगी, वो है hybrid version, that's right, पहली बार Innova जो है, अपने high cross model के साथ में, hybrid powertrain system के साथ में आएगी, ऐसा नहीं है कि petrol offer ही नहीं किया जाएगा, petrol का हो जकता है, एक variant offer कर जाएगा, जैसा कि Indonesia में किया है, दो लीटर का petrol engine है, दो लीटर का ही engine है, बड़्स के साथ में strong hybrid system मिलेगा, छोटा आपको battery pack मिलेगा, और motor जो है, वो generator वाला काम भी करेगी, that means गाड़ी को start करने से लेकर उसको चलाने में भी मदद करती है, तो एक generator motor होगी, और एक चलाने में भी उसे मदद करेगी, तो दो motor वाला system आप इसे बोल सकते हो, इसमें एक motor का काम सिर्फ उसे, मतलब गाड़ी को start करना, या फिर जब आप regen braking करोगे, तो उस battery को charge करने वाला जो system है, वो आपको मिलेगा, जो कि हम Honda City में भी देख चुके है, Honda City Hybrid जो है, हम High Rider में देख चुके है, Grand Vitara क्योंकि सेमी गाड़ी है, तो उसमें भी हम वो चीज देख चुके है, तो वो same system होगा, बस engine की power जो है, वो बढ़ जाएगी, that means वही 154 BHP से लिगा, 155 BHP के बीच में होगा, बड़ असनी होगा कि यहाँ, engine की power 150, 113 PS से दोनों को मिला दो बहुत सारी power हो जाएगी, जी नहीं, जो usable power output है, जो combined power output है, जो आप use कर सकते हो, वो आपके लिए रहने वाली है, 186 PS, जो कि मेरे साब से कहीं भी किसी भी तरीक lethargic जैसा feel होना चाहिए, but again, वो चलाएंगे, तब उसके बारे में बात करेंगे, तो number two चीज हो गए, कि आपको strong hybrid system इस गाड़ी के साथ में मिलेगा, एक और चीज जो पहली बार हमें innova में देखने को मिलेगी, वो है बहुत सारी fuel efficiency, बहुत सारा mileage, क्योंकि अभी तक diesel engine थ और उसके बाद भी बहुत जादा fuel efficiency offer नहीं करती थी, but thanks to the strong hybrid system, जो Toyota का खुद का है, उसकी बदौलत ये 20 kmpl से जादा fuel efficiency आपको offer करेगी, that means आज तक की सबसे जादा fuel efficient innova आपको high cross के रूप में देखने को मिलेगी, अब क्योंकि नए जमाने की innova है, तो नए जमाने के features बहुत जादा बात करते हैं, एक है ADAS features, मतलब autonomous level 2 वाले features है, radar plus camera based system है, मतलब दोनों को मिला के, आपको बहुत सारे features मिलेंगे, जिसके अंदर adaptive cruise control है, lane keep assist है, lane departure warning है, automatic high beam, emergency braking, ये जो सारे features हैं, वो आपको innova के साथ में मिलेंगे, उसके अलाबा connected car finally innova भी हो जाएगी, नए जमाने की हो जाएगी, that means, आप mobile से बहुत सारी चीज़े देख सकते हो, गाड़ी को start करना, geofencing, अगर stolen vehicle का status आपको देखना हो, if in case, unfortunately ये गाड़ी खो जाती है, या चोरी हो जाती है, तो उस वक्त तो उसका status जो देखना है, वो सब चीज़े मिलेगी, फिर आपको emergency services जो आपको roadside मिलती है, वो सारी चीज़े मिल जाएगी, तो connected features भी आपको मिल गए, उसके अलावा, जो fancy features है, कुछ है, जो हम मानते हैं, बहुत दा fancy features है, जनता मानती है भारत की, उसमें panoramic sunroof आपको मिल जाएगा, फिर wireless charging आपको मिल जाएगी, पीछे वाले जो passengers है, उनके ल आपको 10 inch की touchscreen मिलने लग जाएगी, तो वो भी एक चीज़ है, बाकि Apple CarPlay, Android Auto, ये सब जो चीज़ें आप उम्मीद करते हैं, वो तो मिलेगा है, मिलेगा, फिर एक और चीज़ जो पहली बार होगी, वो है 360 degree camera, जो कि हमने high rider में भी देखा है, उसके अलावा, जो beach वाले passengers है, उनको captain seats मिलेगी, ऐसा नहीं कि पहली बार हम देख रहे हैं, इन्हें वाँ में existing गाड़ी के अंदर भी जो है, वो आपको captain seats मिलती है, बट जो पहली बार होगा, वो है electrical adjustment आपको मिलेगा, तो आप seat को adjust कर सकते हो, plus ottoman feature, that means आपको legroom extend करना है, या जो thigh support जो है, उसको extend करना ह पाओं और जदा comfortably आप रख सकते हो, तो वो एक अच्छी बात है, और air purifier जो है, वो हम आज किल बहुत सारी काज में देखते हैं, तो वो वैसा आपको यहाँ भी मिल जाएगा, that means एक filter मिल जाएगा, वो कितना effective होता नहीं होता, यह तो नहीं पता, बट आपको air purifier है, एक और additional filter, जिससे कि एपकी air जो है, जो cabin air है, वो जादा clean आपको मिलेगी, और जो आपका tailgate है, मतलब जो boot access आपको करते हो, वो power tailgate आपको मिलेगा, और voice command भी support करेगा, वैसे voice command बहुत सारी चीज़ों के लिए होगा, बट tailgate के लिए भी voice command दिया गया है, कितना useful है, नहीं useful है I don't know, अब आखरी चीज़ की बात करते हैं, कि भाईया, launch कब होगी, और कीमत कब आईगी, तो इसका unveil जो है, इंडिया का, वो 25 नवंबर को हो रहा है, जैसे कि मैंने कहा, launch जो है, वो मुझे लगता है कि first quarter of next year, that means 2023 के first quarter में हो सकते है, इसे launch कर दिया जाए, January में, जनता को इसके दर्शन करने को मिलेंगे auto expo में, मतलब public debut जिसे आप बोलते हैं, वो इसका auto expo में होगा, जो कि January में start हो रहा है, सकरान्ती के आसपास, वहाँ पे इसका public debut होगा, और उसके आसपास ही मुझे लगता है कि हो सकता है वहीं पर price बता दी जाए, या हो सकता है उसके आग मॉडल है, उसके आसपास तो आजानीची, इंडोनेशन मॉडल को अगर हम इंडियन रुपी में सीधे convert करते हो, तो वो 21 लाग रुपए से start होता है, इसका petrol only model, फिर उसके बाद में जो इसका hybrid वाला मॉडल है, वो लगबग 23-24 लाग के आसपा start होता है, तो ऐसी यूमीद हम यहाँ पे करते हैं, top and variant वही 30-32 लाग जाने वाला है, तो सस्ती गाड़ी तो definitely नहीं होने वाली है, कि या Carnival वाली जो pricing हो सकता है, वो हो वाली pricing भी हो जाए, अब लोग जिनको diesel ही चाहिए, कई fleet owners हैं, उनको diesel ही चाहिए, तो Krista का जो diesel है, वो limited numbers में बिकता रहेगा, ऐस ही Fortuner के साथ में भी होने वाला है, थोड़ी दिन के लिए इनों ने booking लेनी बंद कर दी थी, क्योंकि यह अभी अपने hybrid वाले उस पे काम कर रहे हैं, कि यह Innova का भी hybrid लेकर आएंगा, और Fortuner का new generation जो है, उसका भी hybrid आएगा, साथ में current generation जो model है, उनको continue किया जाएगा, with limited numbers म आपको नहीं पसंद आई, कौंसी चीज़े हैं, जो मैं नहीं बता पाया, प्लीज लेट में नो इन the comment section, हम जल्दी से जल्दी उसका जवाब देंगे, thank you so much people for watching this video.